बेक वाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है गुड़ लख टप्स में दर्शकों बेक से बल हमने छे राशियों की बात की थी चलिए विकला आगया वरते हो और अब जान लेते हैं तुलाव रश्चिक और धनूर रश्चिवाले सभी चातकों के बारे में तुलाव रश्चिक की बात करते हैं अज सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाये रखेगा और पॉजिटिव सोच रखेगा अज आप अपनी पॉजिटिव सोच से आप वो सब कुछ पा सकते हैं जिसके अब तक आपको कमी रही है आज के दिन की सफलता के लिए किसी छोटी कन्या के च चरन चूकर दिन की शुरवात किजिएगा दिन अच्छा कुसरेगा अगली जो राशी वरश्चिक राशी आज आपका दिन बहुत अच्छा रहने वाला है कारोबार रोजगार में मनुवांचे सफलता मिले से अच्छे दन की प्राप्ति हो सकती है नई योजना और साज़ काफी स्टॉंग रहने वाला है दिन बार लाप के मौके मिलेंगे इसलिए कारशील बने रहिएगा समस्याओं का समाधान दिलेगा आज के दिन के सफलता के लिए माता-पिता के चरन शुकर दिन के शुरुवात कीजिएगा दिन अच्छा कुसरेगा पंदिजी अंतन तीन अच्छा को तरह बढ़ने से पहले दर्शक जूड़ी है हमारे साथ अंचना जी कोटा से अंचना जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप जिसके बार में भी जानना चाहती है उनकी जन्म की तारी को समय बताईए और सवाल पूछे है कि अलो जी अंजने जी किसके बार में जानना चाहती हैं आप मेरे बार में जानना चाहती हैं अच्छा अंजने जी सवाल पूछे पूछे इसन जन जन में तो नो मही है सर और 59 सवाल पूछे अंजना जी आपकी जनमकुर्णी है आपका रोहिनी नक्षत्र का जनम है आपकी जनमकुर्णी की अगर हम वैसे विवेचना करेंगे तो आपकी वैसे ग्रहों में कोई कमी नहीं है सूरे उच्छे का है बुदा दित्य योग बनावा है लेकिन कहीं न कहीं आपके लगन के अंदर राहु का बैठना शारीरिक रूप से आपको अन्फिट करवाता है यदि आप गठिया जैसी बीमारी से मुक्ति चाहती है जिसका कोई इलाज नहीं है बस दर्थ की दवा लेते रहे हैं और जितनी दर्थ की दवा लेते हैं उतना बॉड़ी के उपर नेगेटिव इंपक्त पड़ता है लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बता रहा हूं जिस मंत्र का जाप करने से आप आपकी गठिया जैसे बीमारी को ठीक कर सकते हैं मैं दावे के साथ कहता हूं कि यदि आप इसको संकल्प कर लें और इस मंत्र का नहीमित रूप से आप जाप करें तो आपको बहुत आराम दिखाई देगा आपके बीमारी के अंदर बढ़ा सारल मंत्र है गगवान भुलेनात का बीज मंत्र है ओम भम होता है न फूटने वाला बम वैसे ओम बम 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 या ओम बम करना चाहे या खाली भम बम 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 का उचारन करते रहे देखिए आपके इतना चमतकारी कि ये जो बम जो शब्द है ये जो वीज मंतर है भुलेनात का ये आपकी गठिया जैसे बीमारी को जड़ से खत्म करने दा हमने कितने ही ऐसे पेशिंट को ठीक किया है खाली इस मंतर के जाब से खाली बम बम तो पहली चीज तो आपको इस मंतर का निमेत रूप से जाब करना है खाना बनाते समय अपना मुख पूरब दिशाब में रखिए जब आप गैस पे खाना बना रहे हैं तो आपका मुख पूरब रहना चाहिए सोते समय अपना सिर पूरब में रखिए दक्षिन में रखिए वजंग के बराबर गुड का दान कीजिए मातारानी ने चाहा तो बहुत जल्दी आप सुष्ट होगी तो चली तरशकों भी किला आगे बढ़ते हो और आप जान लेते हैं तम तीन डाशी उंतिवार में जो किया मकर कुम्हरमी डाशी मकर डाशी की बात करते हैं आज किसी भी तरह का दवाब यदि आप महसूस करते आ रहे हैं तो हो सकता है दवाब कम हो जाए अपने आप पर विश्वाश रखते वे काम कीजिएगा और बुजर्गों का दिल ना दुखाने के संकल्प के साथ दिन की शुरुबात कीजिएगा बात करते हैं कुम राशी उत्सा बहुत रहेगा लेकिन करना क्या ये क्लियर नहीं होगा तो कि बहुत सारी चीजिए मन में एक साथ चलेगी खुद को कंट्रोल में रखेगा और समय मत गवाएगा दिन अच्छा रहेगा बैल को गोड़ और हरी सबजी खिलाएगा दिन अच्छा कुछ देगा अंतिम जो राशी में राशी वर्किंग सेक्टर आज अच्छा रहेगा बिजनस प्लेस आज अच्छा रहेगा हाड़ वर्क कीजिएगा और आगे बढ़ते जाएगा आलस के भाव को कंट्रोल में रखिएगा और पक्षियों को गहुं चावल के लाएगा दिन अच्छा पुछ लेगा तो चली दरश्मों बिकला आगे बढ़ते हो और पंडीची से जान लेते हैं कि आज का गुड़ लग टेप पुर्णिमा तिथी के दिन मालक्ष्मी की अराधना करने से जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहती है आज मैं आपको साल की प्रथम पुर्णिमा तिथी पर करने वाले कुछ ऐसी रेमेडीज बताने जा रहा हूँ जिनको आज के दिन करने से पूरे वर्ष आप धन से माला माल बने रहेंगे पूरे वर्ष बरसेगी मालक्ष्मी की क्रपा आपके उपर जल्दी से सुन लीजेगा समझ लीजेगा आज सुबह लगबग 10-11-12 बजे के आसपास पीपल के वक्ष पर मालक्ष्मी का आगमन होगा संकेत मिला हमें कि आज मालक्ष्मी पीपल पे आएंगे तो इसनानादी से निवरत होकर पीपल के पेड़ पर कुछ मीठा रग दीजेगा उसके नीचे मीठा जल अरपन कीजेगा उसकी जड़ों में और धूप अगरबती जलाकर मालक्ष्मी जी का पूजन कीजेगा मालक्ष्मी जी की आरती कीजेगा और मालक्ष्मी को अपने घर पर डिवास करने के लिए आमंतित कीजेगा निशित तोर पे पूरे वश मालक्ष्मी की खरपा आपके उपर बनी रहेगी आज आपको हल्दी में थोड़ा सा पानी डाल कर उसमें घर के मुखे द्वार पर या प्रवेश द्वार जिसको कहते हैं वहाँ पर ओम का चिन्ने जरूर बनाईएगा और आज शाम को चंद्रमा उदै होने के पशार साबुदाने की खीर बनाईएगा मिश्री डाल कर और मा लक्ष्मी को उसका भोग लगाएगा फिर प्रशाद के रूप में घर के सभी सदस्य खाएगा घर के अंदर जो है दामपत्त जीवन भी सुख में बना रहेगा धन आगबन का मार्ग प्रशाष्ट होगा आज घर के मुख्य दरवाजे पर आम के ताजा पत्तों से बनाया हुआ तोरण अवश्य बान दियेगा पूरे वश घर में शुबता का वातावरन बना रहेगा विशेश तोर पर आज शिवलिंग पर शहद कच्चा दूद बिलपत्र शमी पत्र और फल चड़ाने से बोलेनात की क्रपा मा लक्ष्मी की क्रपा पूरे वश बनी रहेगी पूर्णिमा तिथी के दिन गिसेवे सफेज चंदन में केसर मिलाकर बगवान शंकर को अरपित करने से घर में कल्या कलेश नहीं रहता शान्ती दूर होती है सफल दामपत्य जीवन के लिए साल की प्रथम पूर्णिमा को पती पत्नी में कोई भी चंदरमा को दूद का अर्द अवश्य दे दोनों एक साथ भी दे सकते हैं दामपत्य जीवन में मधूरता बनी रहेगी एक विशेश उपाए आज मालक्षमी के चितप्र 11 कोडियां चड़ा कर हल्दी से तिलक कीजेगा कल सुबह उन कोडियों को लाल कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी में रख लीजेगा इस रेमेडी से आपके घर में धन की कोई कमी नी रहेगी और उसके पशात हर पूर्णी माक के दिन उन कोडियों को तिजोरी से निकाल के मा के समुक रख कर उनकी पुने हल्दी से तिलक कीजेगा फिल लाल कपड़े में बांद कर तिजोरी में रख दीजेगा पूरे वश आपके उपर मालक्षमी की करपा बनी रहेगी और आज मा लक्षमी को इतर और सुगन्दित अगरबत्य अर्पन कीजेगा इतर की शीशी खोल कर माता के वस पर इतर छड़क दीजेगा अगरबत्य के पैकेट से कुछ अगरबत्य निकाल कर जला दीजेगा धन सुक समरद्धी एश्वर की देवी मा लक्षमी से अपने घर में स्थाई रूप से निवास करने की प्रातना कीजेगा तो सरल सी रेमेडी आज वर्ष की प्रधम पुनिमा के दिन यदि आप करते हैं तो निश्यत तोर पे मा लक्षमी आपके ओपर धन की वर्षा करेगी और साथ साथ में आपके घर में सुक शान्ती समरद्धी का वास करमाई तो दर्शोगों मा अशा करते हैं हमारे कारिक्रमाच आप सभी को काफी पसंद आया होगा अपने चापका बहुत बहुत शुक्रे स्टूडियो माने के लिए उद्रशोगों के समस्यां के समाध्मन करने के लिए अब सभी काच कर दिन मंगल में होशोगों जैशी किष्णा जैमाता की जैशी तो दर्शोगों अगर आपको भी कोई समस्या आप शूमवार से काच बहुत कर दिन मंगल झाल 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 झाल